नमस्कार दोस्तों, मैं रूपमती वर्थे भोपाल से और आपका स्वागत है मेरे चैनल RUPA GREEN GARDEN में। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग भी सब स्वस्थ होंगे और अच्छे होंगे। दोस्तों, आज की वीडियो का कोई टॉपिक तो नहीं है, लेकिन आज ही मेरे जो सूरजमुखी फ्ला, फ्लावर खिले हुए हैं, जो सनफ्लावर का जो प्लांट है उसमें फ्लावर खिले हुए हैं। तो मैं काफ़ी दिनों से सोच रही थी कि एक खिला था तभी सोच रही थी, फिर मैंने सोचा कि पूरे खिल जाए। और आज मैं आप लोगों के साथ में शेयर करना चाहती हूँ कि मेरे जो सनफ्लावर का प्लांट है उसमें सारे फ्लावर खिल गए हैं। तो चलिए दोस्तों, एक झलक मेरे गार्डन की। तो ये देखिए दोस्तों, ये थोड़ा सा मैंने फेरबदल किया है कि ऊपर जो मेरे रोज़ प्लांट थे वो बहुत जल रहे थे धूप में, तो मैंने इधर नीचे रख दिए हैं। और थोड़ी थोड़ी एकदम स्टेम इधर उधर भाग रही थी तो मैंने कटिंग कर दी है। और दोस्तों ये देखिए इधर, और मेरे आज हिबिस्कस में भी एक साथ फ्लावर खिले हुए हैं, तो मैंने सोचा कि चलो मैं आप लोगों के साथ में शेयर कर लेती हूँ और एक छोटा सा व्यू दिखा देती हूँ। ये देखिए, ये कितना प्यारा कलर आया हुआ है और एक ये वाला कलर है दोस्तों। और दोस्तों एक ये है, इसका भी कलर बहुत ही अच्छा है। और इधर ये हमारे गंधराज, और दोस्तों इधर भी ये देखिए कितनी सारी बड्स आई हुई है। और इधर ये देखिए एक फ्लावर ये है। और दोस्तों एक ही ये है हिबिस्कस, ये बहुत ही बड़ा साइज का फ्लावर खिलता है इसका। ये देखिए इसका कलर देखिए, अभी ये बहुत छोटा सा है, बहुत कम खिला है, पूरी तरीके से खिला नहीं है। और इसमें देखिए कितनी बड्स आ रही है। ये देखिए अभी बड्स इसकी कितनी बड़ी है ये, और फ्लावर बहुत ही बड़ा है इसका। और दोस्तों इधर हमारे पूरे हिबिस्कस हैं और इस तरफ में एक वाइट कलर का भी फ्लावर खिला हुआ था। ये देखिए, ये देखिए दोस्तों, ये देसी वाला है और इसमें भी बड्स देखिए। और आज ये फर्स्ट फ्लावर है, ये मैंने कटिंग की थी, उसका फर्स्ट बार पहला फ्लावर खिला है और बहुत सारी कलियां है। और दोस्तों इस तरफ में हमारे ये coleus. और दोस्तों मैं अपनी जो लव बर्ड्स है उसको भी दिखाती हूँ।
ये देखिए दोस्तों, इनका मैंने नाम रखा है, मैं इनको परिया करके बुलाती हूँ। ये देखिए, जब मैं इसको बुलाती हूँ तो बहुत नाचती है ये। और एक ख़ास बात इसकी ये भी है, जब मैं म्यूजिक लगा देती हूँ तो ये तीनों बहुत नाचती है, बहुत कूदती है। <laughs> और दोस्तों, इस तरफ में हमारे इंडोर प्लांट, इधर भी मैंने थोड़ा सा फेरबदल किया है, थोड़ा से इधर से उधर जमाए हैं। और दोस्तों, इस तरफ में हमारे ये बीच वाले, और दोस्तों हमारे जो नेता मोदी जी हैं, प्रधानमंत्री, वो फिर से और लॉकडाउन की जो टाइमिंग है वो बढ़ा रहे हैं। और वैसे इस मुसीबत से निकलने का एक यही रास्ता है कि आप घर में रहें और ज़्यादा भीड़ भाड़ वाले इलाकों में ना जाए तो ही सेफ रह सकते हैं, नहीं तो मुश्किल पड़ जाएगी। हम सब के लिए अच्छा ही होगा कि ये लॉकडाउन बढ़ जाए, लेकिन हाँ थोड़ी सी मुसीबत तो पड़ पड़ेगी, थोड़ा सा हमें परेशानी का सामना करना पड़ेगा, लेकिन अब क्या कर सकते हैं, अगर स्वस्थ होंगे तो अच्छे होंगे। ये देखिए दोस्तों, हैंगिंग बास्केट हमारी कितने अच्छे से ग्रो हो रही है। और इधर हमारे सारे बिन का प्लांट का कलेक्शन दोस्तों। और ये देखिए, तो ये देखिए दोस्तों, हमारे ये छोटा सा गार्डन है। और इस तरफ में हमारे ये पूरे coleus है। ये छोटे छोटे प्लांट है, जो बड़े प्लांट हो गए हैं उसको मैंने उस तरफ में रखे हुए हैं। ये छोटे छोटे प्लांट है उसको मैंने इधर रखे हुए हैं। और दोस्तों कुछ इस प्रकार दिखता है। तो चलिए दोस्तों, मैं दिखाती हूँ आप लोगों को जो मेरे सनफ्लावर के फ्लावर पूरे खिले हुए हैं उसको। तो ये देखिए दोस्तों, आज मुझे बहुत खुशी हो रही है आप लोगों के साथ में शेयर करते हुए कि एक साथ पूरे फ्लावर खिल गए हैं। ये देखिए कितने खूबसूरत लग रहे हैं ये।
और दोस्तों, ये धूप में बहुत ही अच्छे से खिलते हैं और इसको पूरे दिन भर की सनलाइट मिले तब भी इनका कुछ नहीं होता है। ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है। और दोस्तों, मैं इसी बार ये वाले लेके आई। पिछले साल मेरे पास बहुत छोटे छोटे थे, ये मैं फ़र्स्ट बार लाई हूँ तो मुझे तो बहुत खुशी हो रही है। तो दोस्तों, आप लोगों को कैसे लगे ये मेरे सनफ्लावर के जो फ्लावर खिले हुए हैं? और दोस्तों, बस मैं खाली आप लोगों के साथ में ऐसी बात करने के लिए और मेरे जो फ्लावर खिले हैं वो शेयर करने के लिए मैंने वीडियो बनाया है। तो चलिए दोस्तों, अगर आप लोगों को मेरा ये वीडियो और मेरा ये गार्डन पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। दोस्तों, कमेंट्स करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।